दिव्याभार्थी और श्री देवी ये दोनों अदाकारा एक दूसरी से बहुत चिर्ती थी आपको बता दें कि जब श्री देवी डाइरेक्टर्स को नक्रे दिखाती तो डालेक्टर दिव्याभार्थी को साइन करने में देर नहीं लगाते थे और जब दिव्या भारती डाइरेक्टर से मोटी रक्म मांग लेती थी तब डाइरेक्टर्स श्री देवी के पास जाया करते थे दोनों एक दूसरे की तरह ही दिखती थी जब दिव्याभारती इंडेस्री में आई थी, तब कहा जाता था कि ये श्रीदेवी की छोटी बहन है, और तो और कहा ये भी जाता था कि अदाकारा दिव्याभारती श्रीदेवी को रिपलेस कर सकती है, क्योंकि वो उन्हें की तरह दिखती है, इसी के चलते दोनों की चिर एक दूसरे से समय के साथ साथ बढ़ चुकी थी. लेकिन कुदरत का खेल देखिए. श्री देवी के निधन से भी कही न कहीं दिव्याभारती का connection है. असल में दिव्याभारती और श्री देवी दोनों का ही निधन नशे की हालत में हुआ. तो वहीं दिव्या भारती का जन्म दिन जहां 25 फरवरी को पढ़ता है तो श्री देवी की पुन्यति थी 24 फरवरी को पढ़ती है इसके साथ साथ दिव्या भारती और श्री देवी दोनों के ही निधन ने फैंस को चौका दिया था दोनों का निधन रातो रात हुआ और अचानक सुभा जब फैंस को ये खबर मिली तो हर कोई गमगीन हो गया जी हाँ वो दो अदाकारा जो जीते जी एक दूसरे की शकल तक नहीं देखती थी कुद्रत ने अब एक तरीके से उन्हें जोड ही दिया है विनलकाट नूस्दिस्क